हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ lipstick hacks जो I think every girl should know. तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इन hacks को आपके साथ शेयर करूं। आप में से कोई कोई शायद इन hacks को फॉलो करते होंगे, बट जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए आज का ये वीडियो है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूं Nisha and welcome back to Nisha's passion. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कैसे हम परफेक्टली lipstick अप्लाई कर सकते हैं और lipstick अप्लाई करने से पहले हमें क्या-क्या ध्यान रखना पड़ेगा। तो क्या हम डायरेक्टली lipstick अप्लाई कर सकते हैं लिप्स पे? जी बिल्कुल नहीं। Lipstick अप्लाई करने से पहले always prep your lips before applying any lipstick, specially matte one. So prep करने के लिए हमें पहले लिप को मॉइस्चराइज करना पड़ेगा एनी लिप बाम यूज़ करके। माय सेकेंड हैक इज़, अगर आपका लिप बाम ज़्यादा हो गया है तो उसको कैसे ठीक करना है। तो उसको ठीक करने के लिए एक टिश्यू पेपर ले लीजिए और एक बार डैब कर दीजिए, ठीक हो जाएगा। My third hack is always use a lip liner. क्या हम डायरेक्टली lipstick अप्लाई कर सकते हैं? जी नहीं। Lipstick अप्लाई करने से पहले always use a lip liner to draw your lips. Lip liner pencil use करके अच्छे से आउटर लाइन को ड्रॉ कर लीजिए एक अच्छा शेप पाने के लिए। लिप लाइनर यूज़ करना बहुत सिंपल है। अगर आप बिगनर हैं तो एक एक्स ड्रॉ कर लीजिए पहले on the top of your lips and बाकी का लिप्स को कनेक्ट कर दीजिए लिप लाइनर यूज़ करके। तो मैं यहाँ पे एक मिरर यूज़ करके लिप लाइनर लगा रही हूँ क्योंकि कैमरे के सामने कोई मिरर नहीं है तो मैं फोकस नहीं कर पा रही हूँ, इसलिए मैं मिरर यूज़ कर रही हूँ। My next hack is don't use too much lipstick. तो देखिए मैंने लिप लाइनर लगा लिया है एंड अभी मैं lipstick लगाऊंगी एंड अभी मैं जो lipstick लगाने वाली हूँ वो है Lakme forever matte liquid lip colour and इसका शेड है 17 न्यूड मिथ। तो देखिए lipstick अप्लाई करने के लिए बहुत ज़्यादा lipstick नहीं चाहिए। एप्लीकेटर को थोड़ा सा ऐसे कर लीजिए एंड उसके बाद ही lipstick को अप्लाई कर लीजिए लिप्स पे। My next hack is whenever you are using a liquid lipstick, always make sure to apply with the tip of the applicator to outline the lip shape. And after that, fill your rest other lips with lipstick. Cakey lips को avoid करने के लिए always use a minimum amount of lipstick and lipstick apply करने के बाद कभी भी होंठों को ऐसे मत कीजिए, स्पेशली जब आप लिक्विड मैट lipstick यूज़ कर रहे हैं तब। कभी-कभी हम नोटिस करते हैं कि lipstick लगाने के बाद ना lipstick दांत में लग जाता है, तो दूसरों के सामने स्माइल करना या फिर दूसरों के सामने बात करना बहुत एम्बेरसिंग हो जाता है हम लोगों के लिए। तो इसको अवॉइड करने के लिए मैं आपके साथ एक हैक शेयर करूंगी। उसके लिए ना आपको आपका इंडेक्स फिंगर लेना है एंड होठों में ऐसे डालना है और देखिए जो lipstick एक्स्ट्रा है ना वो इधर निकल आता है, तो ऐसे ना दांत में नहीं लगता है lipstick.
My next hack is lipstick को कैसे स्टेन प्रूफ बनाना है या फिर मैट बनाना है। तो देखिए कभी-कभी मैट लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद भी कुछ स्टेन छोड़ जाते हैं ये लिपस्टिक। तो देखिए मेरे हाथ आप देख सकते हैं। तो इसको अवॉइड करने के लिए क्या कर सकते हैं हम, एक टिश्यू पेपर ले सकते हैं एंड टिश्यू पेपर को लिप्स के ऊपर रख के थोड़ा सा लूज पाउडर टिश्यू पेपर के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम ऐसे करेंगे ना तो लिपस्टिक बिल्कुल मैट हो जाएगा एंड स्टेन प्रूफ भी हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे हाथ, डिफरेंस आप समझ सकते हैं। कभी-कभी ध्यान से लिपस्टिक लगाने के बाद भी अगर लिपस्टिक इधर-उधर हो जाए तो डोंट वरी, उसके लिए भी सोल्यूशन है। उसके लिए ना आप कंसीलर यूज़ कर सकते हैं लिप्स को परफेक्ट शेप देने के लिए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ एंड इसके बाद ना कंसीलर को मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। Now you can see the perfect lips. So friends, आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। मैं आपको एक बार क्लोजली दिखा देती हूँ। Hope you like this video. Stay happy and healthy. See you again in the next video. Bye bye.